जशी क्रश्ना आपने ये पोगरम करी हिया था लाज्टेंट बदाने घ्याज ज़िए अधन्द में लोगों छोगरा हो और तमने में एक श्लोग जी फाड़ा लाँ खबर जे तमने बदाने खबर चे श्लोग तो गुरु ब्रह्मा गुरु इस तो जीवन मां सकरत्मक बनान अपने मिलबाव मांटे बहुत प्रहत्मक बनाने खबर चे शकरमक जिवन मांटे को यूँँची याणि देलू तमने बदाने खबर चे कर प्रथम गूरु अपना माता भिजा घृर कॉण अपना शिक्ष्षाब ऑं इवा गुरू आजे आवता मिरी निंदर अपना अमद अंतना स्वायम पूत्या आवी रहाँ छे कि और साख करेशा हो हैEr हो में खायfight करना हächst पम्ल को Самग पर समय करके अदिधा को सबसेट Top Log में कशो कि अमारे जरूरी जरूर को हुआ ये वीक ने जिवन जी तो सारा खौराब बिने रस्ता विए वक्ति पड़े तुमारे तो फक्त सारा रस्ते जवाँ माटें की ये ज़िलनी बहु हुँ जरूरूर शांती संधेश वा आप में हैं फट्टा पर इतला माणा परने अभी जो बात आपने कई तो संत राइन दिस्टी महराज की बात कई वह एक बहुत बड़े वेग्यानिक भी है जैसे आप लोग पढ़ लिख रहे हैं वो पढ़ लिख के यहां के सबसे जो बड़ा संस्थान है आएएटी मदरास वहां से पढ़ाई करी उन्होंने और फिर आगे अमेरिका में जाके पढ़ाई करके वेग्यानिक हो गए वेल्स लैबोरिटरी में उन्होंने काम किया जो हमारे मोबाईल में टाश स्क्रीन है यह सारा उनकी खोज है तो बड़े-बड़े उन्होंने वेग् आत्मा का भी एक विज्ञान है जो सबसे बड़ा विज्ञान है इसको काया है कि आत्मा पर्मात्मा का विज्ञान यानि कि आध्यात्न विज्ञान यह सभी विज्ञान की मा है इसी में से सब इन्ह विज्ञान निकला अगर आत्मा होगी तो हम जिंदा होंगे और हम लिए और हमें ये बात को समझाते हैं और ज्ञान में बिठाखे ये शरीर जो हमारा हम शरीर नहीं आत्मा है लेकिन शरीर के साथ चल रही है, शरीर को चला रही है, अगर आत्मा नहीं होगी तो ये शरीर चलेगा नहीं, हसेगा, बोलना, सब कुछ बंद हो जाएगा, हम देखते हैं, जब कोई इंसान की मृत्ती हो जाती ही, तो उसकी आत्मा निकल जाती है, तो वो शरीर बेकार हो जा कर अभाती है विन्दी लगाती है हम लोंat विश्प कार होता है उसके रिकी लगाए तो यह आतमा का इसनी यह शिवनेत्र जगह से शिवनेत्र है शो Pillay होरा है पैद्ध फूरभ दिहान में बिथाके कि खुल देते हैं जब खुल देते तो उन्दर हो जाताए जैसे मंदिर में हम क्या करते हैं? दिये जला के चांदना करते हैं यह चांदना हो most気 है वह ही आत्मा का स्वरूप है वो सुक्दाई है, आननदाई है खुषियां देने वाला है जब हम उस चांदे को देखते हैं तो हम खुशियों से भरपूर हो जाते हैं तो अभी यहां पे 22 23 चोईश एमदाबाद आ रहे हैं महाराजी संत्राइश जरसिंगी महाराज आप आस्था चैनल पर भी अगर जो कोई घड़ पे होते हैं संडे के अलावा सुबह 8-20 पर जैसा आप बाई सब्सक्राइब बताया तो विग्ञान के छात्र जैसे प्रयोक्षाला में जाते हैं जो हमी क्षिक्षाकण है उसको हमें भी जो बात पड़ाते हैं उसको वे प्रयोक्रा इसी प्रकार आत्मा पर मात्मा की विद्या को भी मनुश्य शरीर के अंदर हम प्रयोग सिद्ध करते हैं कि जो संथ मात्मा जो संथ रायंदर सिंजी महाराज और इससे पहले भी संथ कभीर साफ से गुरुनानक साफ से अब तक सारे संद्ध गुरु जो हमें कहे रहे हैं कि आत्मा है और शरीव के अंदर यह मनुश्व शरीर में हम उसे देख सकते हैं सभी मनुश्य का जनम सिद्ध अधिकार है उस आत्मा को देखने का जानने का और जब हम उसके स्वरूप को प्रभु की जोती और प्रभुका शब्द, प्रभुका संगीर के रूप में जो है, उसके रूप में जब हम उसको देखते हैं, अनुभव करते हैं, तो हम खुशियों से भरपूर हो जासें, वो खुशियां पाने के लिए ही हमें आध्यात्म का रास्ता पकरना जरूरी है, सबी के लिए बच् सुझदा पराफ्त नहीं है, जितने कीडे, मकोडे, ब्रक शादी, देवी देवताओं वो भी ये सुझदा नहीं है, जो हम मनुष्यों को बिली हुई है, इसके लिए जैसे आपको ये ज्ञान देने के लिए सिक्षक हैं, ये आपको ग्यान देते हैं, ऐसे ही आध्यात्म क का ग्यान देने के लिए संत्राइंदेशिती महाराज जल्दी एहम्लबाद आ रहे हैं आप सब लोगों को पायदा आप आपके पेरेंट्स और जो नारोसी पड़ोसी सबको आप लेकर आसकते हैं निश्वल के कोई पीस नहीं है उदर और वो सबको बहुत प्यार करते हैं बह जब हम ध्यां से पढ़ाई करेंगे तो हमारी पड़ाई बहुत अची होगी जब हम से करेंगे द्यान लगाएंगी थो अमारा रियां का अभ्यास हो जाएका भ्यास हो जायगा तो जो obey का आदा घंते हैं वो पांच मिर्ड में करने लग जाएंगे तो हमने फाइदा होगा, खेल कूद कर रहे हैं, तो ध्यान से करते हैं, खेल कूद तो उसमें भी हम अच्छा करते हैं, और आगे जाके आप कोई नौगरी पेशा, काम दंदा व्यावसाय कुद करते हैं, उसको ध्यान से करेंगे, तो वो भी अच्छा करेंगे, तो ये ध्यान जीवन कि अबढ़ा ओंगा कि यह अंदर कपार जोति के आत्मा के दर्शन करवा देगे प्रभु का संगए तो आई सो लाव